पेसा हाई पेसा उफ पेसा करते तो आपने कई लोगों को सुना होगा कहवत भी है चमडी जाए पर दमडी न जाए कोई कहता है पेसे से बड़ी कोई चीज नहीं लेकिन हम अगर आपको ऐसे शक्स से मिलाए जिसे पेसे को देखकर घुसा आता है जिसने 35 वरस की उम्र पार करने के बाद भी आज तक रुपियों को हाथ तक नहीं लगाया तो आपको हमरी बात पर यकिन नहीं होगा या फिर इस शक्स को लेकर आपके मन में तरहतरा के खयाल लेकिन अगर हम कहें कि यह सफल व्योसाई भी है और बरसों से अपने धंदे को बखुबी चला रहा है संभाल रहा है वह भी बगेर पेसे को हाथ लगाए तो आपको हमरी बात पर यकिन नहीं होगा लेकिन यह सच है और जितना आश्चरी आपको हुआ उतना आश्चरी हमे भी इस सक्से से मिलकर हुआ दरसल सेंद्वा की किला गेट के पास फ्रूट का ठेला लगाने वाले कमल को ली बरसों से फ्रूट का काम कर रहे हैं लेकिन कमल की एक खास्यत यह है कि वह पेसों को हाथ नहीं लगाता कमल इस बारे में बोलते हैं कि मुझे नहीं पता इसा क्य लेकिन बच्पन से आज तक पेसो को हाथ नहीं लगाया पेसो को देखता हूं तो घुसा आता है और चीड उटती है पसी ना आने लगता है कमल के पेसो को हाथ नहीं लगाने के चलते हर वक्त दुकान पर उनके साथ एक व्यक्ति मोजूद रहता है जो ग्राहकों से पेसो का लेंदेन करता है और कमल फ्रूट तोलने देने आदी का काम करते हैं इतना ही नहीं कमल अगर कहीं आता जाता है और कुछ खरिदना है या खाना होता है तो उसके लिए भी हमेशा एक सक्स उसके साथ रहता है जो पेसो का लेंदेन करता है मिशार भी मांना मुझा wszystko आता ही। मुझ आप दुकान संचलेत करते हैं व्लम। अब दुकान का सचाल կह थीरों कि रचा कर मेरे पास। मेरे पास या तो मेरे परिवार के सदर्श्य रेता है या तो जाना रेता है तो कोई साथ में जाता है या तो जाता हुए नहीं तो फिर फिर धर पर भी दुखान पर कोई साथ मेरे तो कोई साथ मेरे घ्र आप अब ले जाना भू़ता है और दोस्तों को भी बज़ना बड़ता है आपके बच्चों को पेशे मंगते हैं तो बाद में समझ जाते हैं पपाई पार हेते लिए इसलों मम्मी से मंगते हैं इसका करते हैं और चिड़े करेंगे आपके बच्चों को पेशे मंगते हैं